हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 10 September का The Hindu न्यूज़पेपर और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सेमिकॉन इंडिया 2024। ये इवेंट जो है बिल्कुल ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश के यहाँ पे होगा 11 से 13 September 2024। और देखो इंडियन सेमीकंडक्टर मिशन जो है उसके जो सीईओ हैं आकाश त्रिपाठी, इनका नाम भी याद रख लेना, एग्जाम में पूछा जा सकता है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना के बारे में। इस योजना को पूरे 5 साल हो गए, तो ये योजना हर एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल ध्यान रखना है इस योजना को। तो देखो इसको लॉन्च किया जाता है 12 September 2019 को, और ये योजना, ये इस योजना का जो लाभ है ना, वो जो फार्मर जिनकी उम्र 18 से 40 साल है, नीड टू कंट्रीब्यूट कितना रुपया, 55 से 200 रुपया per month until they turn 60, ठीक है, 60 साल बाद। मतलब ये एक तरह से आप ओल्ड एज में जब जाएंगे तो आपके लिए फ़ायदा मिलेगा इसका, ठीक है। और कितना रुपया, मंथली पेंशन ऑफ 3000 to all land holding small and marginal farmers after attaining the age of 60। मतलब बाकी तो डिपेंड करता है कि आपका भाई कितना क्या पैसा आपने दिया वहाँ पे 55 से 200 के बीच में, है ना, उनके ऊपर, लेकिन ये अमाउंट भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और कब मिलेगा, attaining the age of 60। और देखो ये जो फंड है पैसे का आप जमा करवाएंगे जो भी, इसको मैनेज कौन करेगा, एलआईसी, ये भी याद रखो, ठीक है। और बिहार जो है सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन देखने को मिले हैं बिहार से, उसके बाद में झारखंड के, ठीक है। और इक्वल कंट्रीब्यूशन किया जाएगा इसमें हमारी सरकार के द्वारा भी, और सरकार के द्वारा जो डिपार्टमेंट है, department of agriculture corporation and farmer welfare, farmers welfare, ये बिल्कुल कंट्रीब्यूट करेगा इसमें। तो बेसिक चीज़ें हैं, 5 साल पूरे हुए हैं तो हमारे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब देखो कल एक बच्चे ने कमेंट कर दिया, मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि हमारा पीडीएफ कहाँ मिलेगा, एसएससी और बैंकिंग के बच्चों को कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो उसका कमेंट आया कि सर आप, आपने ज़्यादा ही बोल दिया, आप इतना मत बोला करो, आप सिर्फ टू द पॉइंट बात करो। तो भैया एक बात पहले आप ये भी सुन लो, अगर हम आपको बताएंगे नहीं कि हमारा पीडीएफ कहाँ मिलेगा तो आप चक्कर में घूमते रहना फिर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे auto component sector on road to reach 100 billion dollar export target by 2030 तक का। पीआईबी की न्यूज़ है, ये टारगेट आपको ध्यान में रखना है बिल्कुल। और देखो अभी अलाइड का हिमाचल वाला जो एग्जाम था उसमें भी क्वेश्चन बताऊंगा क्या क्या। देखो ये जो युद्ध अभ्यास होते हैं हमने वो भी करवाया था, मैं आपको दिखाऊंगा अभी हमारे Current Affairs से कौन कौन से सवाल आए। शायद आज इवनिंग में ऐसी पोस्ट भी डाल देंगे कि हमने कब पढ़ाया था और वो पेपर में देखने को मिला है, अभी जो पेपर था अलाइड का, ठीक है, रिसेंटली एक दो दिन पहले।
तो देखो इंडिया यूएसए के बीच में ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, बीसवां एडिशन है इस बार युद्ध अभ्यास नाम की जो एक्सरसाइज है ये राजस्थान के यहाँ पे महाजन फायरिंग रेंज है वहाँ पे बिल्कुल, और ये एनुअली है सिंस 2004 से, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे चेयरपर्सन ऑफ क्या, commission for air quality management in NCR and adjoining area, ठीक है। तो इसके जो चेयरपर्सन होंगे कौन होंगे, तो ये आपको नाम याद रखना है, पूछा जा सकता है वनडे एग्जाम जैसे जो होते हैं उनमें। और बाकी टेंशन मत लो, हमारा जो नया प्लेटफॉर्म है ना एग्जाम फायर्स करके है, आप सभी का धन्यवाद इतना प्यार देने के लिए, 200 प्लस हो गए हैं एक दिन में ही वहाँ पे, ठीक है। तो यूट्यूब चैनल भी एग्जाम फायर के नाम से है, वहाँ पे आपको मिलेगा बैंकिंग और एसएससी के बच्चों को, ठीक है। नेक्स्ट देखो, fourth global renewable energy investment meet and expo re invest के नाम से जिसे जाना जाए, ठीक है। तो ये कब कहाँ पे क्या होने वाला है, ये 16 से 18 September को गांधीनगर गुजरात के यहाँ पे। देखो PCS के एग्जाम में ऐसे वाले सवाल पूछते हैं तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट ब्रिक्स समिट होगी रशिया में, डोभाल साहब वहाँ पहुँचेंगे। तो बेसिक जो है इन्फॉर्मेशन ब्रिक्स के बारे में आपको ध्यान रखना है कि इसका जो फर्स्ट जो है ब्रिक्स समिट, ब्रिक्स नहीं है अभी, साउथ अफ्रीका नहीं मिला है इसमें, ठीक है। तो ब्रिक्स समिट पहला जो है रशिया में ही होता है, 2009 में होता है। 2010 में ये ब्रिक्स बन जाता है, साउथ अफ्रीका आ जाता है। 2021 में इंडिया भी होस्ट करता है इस समिट को, और इंडिया इस बार थर्ड टाइम होता है इंडिया का होस्ट करते हुए, ठीक है। और उसके बाद में देखो कंटिजेंट रिजर्व अरेंजमेंट है एक, वो भी ब्रिक्स से बिल्कुल संबंधित है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एक न्यू डेवलपमेंट बैंक भी है, ठीक है, ये भी ब्रिक्स से संबंधित है। इसका हेडक्वार्टर की बात करें तो शंघाई चाइना में बिल्कुल है। ब्रिक्स में देखो नो मेंबर विकीपीडिया पे मेंशन किया हुआ है कि नो मेंबर है ब्रिक्स में, लेकिन बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स ये भी कहते हैं कि सऊदी अरेबिया ने भी इसको ज्वाइन कर लिया है। अभी मैंने चेकआउट भी किया है ब्रिक्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ तो पुराना ही डाटा इन लोगों ने डाल रखा है, और हम आपको आज मेंशन भी कर देंगे क्योंकि देखो फरवरी 2024 तक तो सऊदी अरेबिया के वहाँ से कोई मतलब प्रॉपर अनाउंसमेंट वहाँ पे किसी मंत्री का स्टेटमेंट नहीं आया था कि we are going to join, लेकिन अभी लगता है बिल्कुल हिस्सेदारी इनकी हो चुकी है। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि कौन-कौन मेंबर है, नए मेंबर तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे के चेलप्पन के बारे में। देखो के चेलप्पन जो है इनको साहित्य अकादमी अवार्ड 2020 में मिला था, अभी इनकी डेथ हो गई है, इसी वजह से ये चर्चा में आए हैं। और इन्होंने क्या साहित्य अकादमी जो अवार्ड इनको मिला था इन्होंने ट्रांसलेट किया था गोरा को तमिल में, और गोरा क्या है एक बंगाली नॉवल है रविंद्रनाथ टैगोर साहब के द्वारा, तो इसको तमिल में इन्होंने किया था, तो इसी वजह से इनको फिर साहित्य अकादमी अवार्ड में मिला था। कमेंट सेक्शन में बताना चाहो साहित्य अकादमी अवार्ड में कितने पैसे की धनराशि दी जाती है बिल्कुल बता देना, क्योंकि मैंने पहले कवर करवा रखे हैं। हमारा पीडीएफ हमारा Telegram channel daily the Hindu notes पे अवेलेबल होता है, और दूसरा जो है हमारा एग्जाम फायर्स करके चैनल है, वहाँ पे हम एसएससी और बैंकिंग के लिए स्पेशल बहुत कुछ लेके आने वाले हैं अभी।
Next, doctrine for amphibious operation, ये लेके आते हैं हमारे जो सीडीएस हैं, चीफ, जो तीनों सेनाओं के बिल्कुल स्टाफ के, अनिल चौहान साहब हैं, इनका नाम याद रखना, वनडे एग्जाम के लिए काम का रहता है। और क्लेड टू स्ट्रेन जो है ये मंकी पॉक्स एमपॉक्स से संबंधित है, इतना याद रखो। प्राइवेसी सैंडबॉक्स ये किसका है, ये प्लेटफॉर्म बिल्कुल गूगल का है, इतना याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आज ये सारी ही चीज़ें The Hindu पेपर में चर्चा में थी। वैसे नॉर्मली हम लोग डेली मैप और पीवाईक्यू डिस्कस करते हैं, लेकिन शायद आप बच्चों को हमारा लेक्चर पसंद नहीं आता, इसी वजह से मैंने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है आज, क्योंकि लेक्चर थोड़ा लंबा हो गया, तो कल हम मैप को डिस्कस करते हैं, करेंगे। आप बुरा भी मान जाते हो, हमें तो पता चला है, तो आपसे ही मैं हूँ, आपकी आई रेस्पेक्ट यू मच, तो हम लोग कल डिस्कस कर लेंगे मैप को, ठीक है। उसके बाद बात करें G S L V F fourteen carrying, क्या कैरी करता है ये, इनसेट थ्री डी एस एक वेदर सेटेलाइट है हमारा, ये आज लॉन्च नहीं हुआ है लेकिन आज The Hindu में चर्चा में आया था बिल्कुल। और ये same question as it is पूछा गया था अभी जो अलाइड का पेपर था हिमाचल प्रदेश का, तो आपको नहीं छोड़ना है, हम कुछ भी कोशिश करेंगे आप तक ऑथेंटिसिटी बरकरार रखें और कुछ भी ना छोड़ें। नेक्स्ट डीफ शूटिंग चैंपियनशिप के बारे में बात करें तो ये होती है हनोवर जर्मनी के यहाँ पे, और भारत यहाँ पे 21 मेडल लेके आता है जिसमें 7 गोल्ड होते हैं, इतना याद रख लो बस। उसके बाद में जेनिक सिनर के बारे में बात करें, ये पहले इटालियन है जिन्होंने जीत लिया है यूएस ओपन, और यूएस ओपन जो है ये खेल टेनिस से संबंधित होता है। इसी के साथ देखो आपका कोई सजेशन सुझाव होता है आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बता सकते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।